गुड मॉर्निंग बाबा लोग, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। कैसे है? अच्छा फ्राइडे है, वीकेंड शायद अच्छा बीते सबके। और न्यूजीलैंड में ठंडा है, ऑस्ट्रेलिया में भी ठंडा, अमेरिका कनाडा में गर्म है, बेहद गर्म जिसके बोले बहुत गर्म है। और हंड्रेड फ़ारेनहाइट जोन है, और इधर ज़ीरो डिग्री न्यूजीलैंड में। तो देखो धरती आसमान, कहीं कंट्री में ठंडा तो कहीं वो कंट्री में गर्म। एनीवे फ्राइडे रहा, हम सोचा तुम लोग के साथ में कुछ शेयर कर लें। हर वक्त हम कुछ ना कुछ शेयर करते रहता है। और देखो एक समय ऐसा ना आई जाई कि हम लोग शायद अपन जो चाहने वालन के हम लोग शायद चेहरा भी नहीं देख पाएगा। उस समय आई जाई। कहे के मतलब ये है कि उस समय अभी जो समय से हम लोग गुजरी थे, और अभी देखो ये पेंडेमिक, हम लोग सोचता रहा, हम लोग सोचता रहा कि अरे इंडिया में इतना आदमी मर गए, अमेरिका में हजारों मिलियन आदमी मरे ना। तो अब एक समय आएगा कि जो हम लोग के आंखी के सामने होए लगा है कि देखो हम लोग के सगा परिवार आज मर गए, हम लोगन उ लोग के मट्टी में नहीं जाए पाता। एक समय आएगा ना, बिकॉज हम लोग यूज टू रहा कोई मर जाए तो जाओ उसके मट्टी में उसके सहानुभूति करो, ये सब चीज ना। अब वो टाइम सब चेंज हो जी। अभी तक हम लोग के चेहरा पे अब अब तो ऐसे मांस ढकाओ, ऐसे ऐसे मांगो मांस ढका रहो यहाँ तक ऐसे इतने खाली दिखाई, तुम्हें चेहरा नहीं दिखाई कि कौन आदमी है वो। एक समय आ जी। और खास तौर पर आज हम यही मांगता बताए कि देखो there are lot of people जो वैक्सीन नहीं मांगे लगवाए ना। अच्छा तुम दारू पीता, तुम नंगोना पीता, तुम तमाकू पीता, और भी नशीली पदार्थ जितना है तुम लोग पीता, तब तो कोई तुम में और ही नहीं रहा कि लाओ ये विस्की में कौन चीज छुड़ाने है, ये रम में कौन चीज है, ये वोडका में कौन चीज है, ये जिन में कौन चीज है, you know. उसके लिए लॉट ऑफ पीपल तुम लोग कोई क्लियरेंस नहीं मांगता कि इसके अलावा हमें इंग्रेडिएंट्स दे कौन चीज, तो दारू है पियो।
तो देखो, आदमी कुछ भी बोले, ये जो पेंडेमिक है, ये सिर्फ डॉक्टर लोग समझे सके। तुम्हार मूड पिरावे, बुखार लगे, चोट लग जाए, हम लोग डॉक्टर के लगे जाता कि नहीं? अब डॉक्टर एक गोली लिख के तुम में दे, पेनाडोल होए, पेन किलर होए, जो भी कुछ है, हम लोग तो गोली के भीतर खोल के देखता नहीं कि कौन चीज, हम लोग धरता मुंह में ढकेल देता, जावे नाती। कहे के मतलब ये है कि आफ्टर ई वायरस आइस है, उसके बाद में अमेरिका, इंग्लैंड, सब कंट्री, अमेरिका के जैसे UCLA जो सबसे बड़ा रिसर्च जहाँ पे होए अस्पताल के ना, तो हुआँ पे ये सब चीज जो साइंटिस्ट लोगों ने, वो लोग डिजाइन करिन है। एक एक जल्दी जल्दी से, अभी जैसे सार्स एक, एक वायरस निकला, एड्स के आज तक दुनिया में कोई नहीं पाइस है उसके वैक्सीन, लेकिन ये जो फ्लू वैक्सीन है, देखो, ये देखो आदमी के लग जाए अच्छा हो जाए ना, तो ये भी वायरस जो है, ये एयरबोर्न डिजीज है, ख्याल करना, और बहुत जोर पकड़ी तो इसके कुछ 99% या 95% तक के वैक्सीन बन गए हैं कि जाए के वो तुम्हारे लंग्स में फाइट करी उसते ना। तो अब इसमें कुछ देश के जो आदमी लोगन है, वो लोग बोले हम लोग नहीं लगवाएगा वैक्सीन, चाहे कुछ भी हो जाएगा। बट फॉर why? अगर जो तुम वैक्सीन नहीं लगा तभी तुम्हें बुखार पकड़ ली, तुम पेनाडोल तो खाएगा, तो उसमें जो भी कुछ से वैक्सीन बना है कोई हार्म नहीं है। तो इसको नहीं नहीं बोलो, अगर जो है चुप्पे जाओ वैक्सीन लगा लो, नहीं तो एक समय ऐसा आई जाई कि तुम लोग अपन घर से दूसरा घर में नहीं जा पाएगा। आज अपने थोड़ा देर के लिए सोचो कि तुम लोग के फैमिली में, अभी फिजी में एक जगह पे शादी अभी होए है, 10 आदमी मिलके अपन लड़की के शादी करे, गांव बाहर शेड भी नहीं बना, घर के भीतर मंडप बना, पांच आदमी मिलके जाइस एक मैयत एक, एक आदमी के लेके लेके जाए अभी जरावे लोग, फाइव पीपल, एट पीपल। का हम लोग ये दिन देखे मांगता? अगर जो we get vaccinated quickly, हम लोग अपने आप के सुई लगवाए लो जाके, उसमें फिर कौन चीज हो जाई कि तुम सेफ रहेगा, तुम्हार फैमिली सेफ रही, तुम्हारा पूरा और फिर एक शायद अचानक से वायरस राइट हो जाए। सोचो इसे लिए, 5-10 मिनट के लिए सोचो कि अबाउट 2 मंथ्स में वायरस राइट हो गए। आज दुई दुई साल हो गए हम लोग अपन देश छोड़ के अपन लव वंस के हम लोग नहीं देखा है। Especially me, I haven't been to America for nearly 2 years, 2.5 years. I haven't seen my brothers, my sisters, my families in Fiji, in Australia. तो कहे के मतलब ये है, अगर जो आप सोचता है कि तुम्हें कोई भरमाइश है कि तुम नहीं वैक्सीन नहीं लगवाओ, ये वो है, that's wrong. You listen to your authorities. अपन डॉक्टर के पूछो, उ लोग से बात करो, so they will let you know. वही लोग तुम्हें बताइए कि इसके रिजल्ट कौन ची है। एनीवे, बाबा लोगन माइंड नहीं करना। Comments are welcome. अगर जो आप कोई कमेंट दे मांगता है तो आप दे सकता है। और अपन लव वंस के ख्याल करो, अपने आप के ख्याल करो, अपने आप के सुरक्षित रखो। यही सजेशन हम देगा इस वीकेंड के लिए। Enjoy your weekend, look after you and your family.